संपूर्ण विश्व को एकजुटता के धागों में पिरोने की बात करने वाले भारतीय सभ्यता संस्कृति के लोगों के खिलाफ अगर जगदा बाबू जैसे लोग इस प्रकार की टीका टिप्पणी करेंगे तो मुझे लगता है कि हरी टोपी पहनने वाले लोगों की गोद में बैठ करके खेलने वाले लोगों से इसी प्रकार की अपेक्षा की जा सकती है।
क्या लगता है
अंधों में काना राजा, तो लालू जी का राजनैतिक भविष्य उनके दोनों सुपुत्रों के रूप में काना है, इसीलिए उन्होंने जानबूझकर बिहार के बच्चों के भविष्य को, बिहार के युवाओं के भविष्य को अंधा करने की कोशिश की, ताकि कोई भी व्यक्ति जो है वो शिक्षित न रहे। फूट डालो राज करो की नीति जो अंग्रेजों ने इनको विरासत में सौंपी है, राहुल गांधी और सोनिया गांधी जैसे लोगों को, उसी विरासत को आगे बढ़ाते हुए देश को खत्म करना चाहते हैं, देश को विदेशियों के हाथ में ये लोग बेच देना चाहते हैं। तिलक धारण करते समय एक मंत्र पढ़ा जाता है कि ओम चंदनम वंदते भगवान विष्णु। तो भगवान विष्णु को समर्पित जो तिलक है, चंदन है, और उनको साक्षी मान करके जो चंदन हम लोग अपने माथे पर लगाते हैं, वो भारतीय सभ्यता, संस्कृति, एकता और अखंडता को बनाए रखने वाला तिलक है। कि जगदा बाबू जैसे लोगों को नहीं पता है, इन लोगों का संपूर्ण जीवन जो है लालू जी और लालू जी के जो दोनों सुपुत्र जो राजनैतिक रूप से जिनका भविष्य जो है वो चौपट है और जो राजनैतिक रूप से अशिक्षित हैं, वैसे लोगों के पीछे घूमते घूमते इनका जीवन कट रहा है। अखंड भारतवर्ष पर जो लगातार हमले हुए, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, मुगल, अफगान, ये लगातार हमले हुए ताकि सनातन एकता को खंडित किया जाए और देश को खंडित किया जाए। और इस प्रकार के लोग टुकड़े टुकड़े गैंग की गोद में बैठने वाले ये लोग हैं और ये सनातन संस्कृति को जानबूझकर नीचा दिखाना चाहते हैं, उसके गौरव को समाप्त करना चाहते हैं।
पूरे देश में राजनीति को लेकर के, सनातन धर्म को लेकर राजनीतिक छिड़े हुए हैं, जिसके बीच जो है राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह का एक बयान आता है कि जो तिलकधारी हैं वो भारत को गुलाम बनाए हुए थे। अभी हमारे साथ तिलकधारी ही हैं, लेकिन ये BJP के प्रदेश प्रवक्ता हैं सुमित शशांक जी हैं। इनसे जानेंगे आप लोग गुलाम बनाए हुए थे भारत को।
देखिए, जो भी इस प्रकार की मानसिकता से ग्रसित लोग हैं, जिस प्रकार की बातें वो लोग करते हैं, सनातन संस्कृति और हिंदू सभ्यता संस्कृति का ज्ञान अर्जित करने की आवश्यकता है उन्हें। सर्वप्रथम मैं आपको बताना चाहूँगा कि तिलक धारण करते समय एक मंत्र पढ़ा जाता है कि ओम चंदनम वंदते भगवान विष्णु। तो भगवान विष्णु को समर्पित जो तिलक है, चंदन है, और उनको साक्षी मान करके जो चंदन हम लोग अपने माथे पर लगाते हैं, वो भारतीय सभ्यता, संस्कृति, एकता और अखंडता को बनाए रखने वाला तिलक है। परंतु इसका महत्व इस प्रकार के जगदा बाबू जैसे लोगों को नहीं पता है। इन लोगों का संपूर्ण जीवन जो है लालू जी और लालू जी के जो दोनों सुपुत्र जो राजनैतिक रूप से जिनका भविष्य जो है वो चौपट है और जो राजनैतिक रूप से अशिक्षित हैं, वैसे लोगों के पीछे घूमते घूमते इनका जीवन कट रहा है। तो इस प्रकार के लोग इसी प्रकार की मानसिकता से ग्रसित रहेंगे, इसी प्रकार की बातें करेंगे। बिहार के बच्चों के भविष्य को जिन्होंने खत्म कर दिया, जिन लोगों ने बिहार के बच्चों को दूसरे राज्यों में पलायन पर मजबूर कर दिया, उन्हीं राज्यों के मुख्यमंत्रियों के साथ ये लोग बैठ करके आज विपक्षी गठबंधन का, विपक्षी गठबंधन और देश की यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ गठबंधन बना रहे हैं। परंतु भारतीय सभ्यता, संस्कृति, संस्कार, विचार अगर कभी पूरे विश्व में अगर प्रसारित हो रही है तो यह किसकी देन है? वह देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हो रहा है। आज भारत में जी ट्वेंटी का सम्मेलन हो रहा है और वसुधैव कुटुंबकम की नीति पर संपूर्ण भारतवर्ष आगे बढ़ रहा है। पूरे विश्व को एक वसुधैव कुटुंबकम की नीति के आधार पर हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। संपूर्ण विश्व को एकजुटता के धागों में पिरोने की बात करने वाले भारतीय सभ्यता संस्कृति के लोगों के खिलाफ अगर जगदा बाबू जैसे लोग इस प्रकार की टीका टिप्पणी करेंगे तो मुझे लगता है कि हरी टोपी पहनने वाले लोगों की गोद में बैठ करके खेलने वाले लोगों से इसी प्रकार की अपेक्षा की जा सकती है।
क्या लगता है जो लालू यादव हैं या फिर तेज प्रताप हैं, उन लोग भी तिलक लगाते हैं, क्या लगता है उन्हीं की पार्टी के नेता जो तिलक पे बयान दे रहे हैं इसको लेकर के?
देखिए, मैं आपको बताऊंगा, एक कहावत है, अंधों में काना राजा। तो लालू जी का राजनैतिक भविष्य उनके दोनों सुपुत्रों के रूप में काना है, इसीलिए उन्होंने जानबूझकर बिहार के बच्चों के भविष्य को, बिहार के युवाओं के भविष्य को अंधा करने की कोशिश की, ताकि कोई भी व्यक्ति जो है वो शिक्षित न रहे। अगर शिक्षा सवाल खड़े करती है, इसीलिए वो अशिक्षा के भाव से संपूर्ण बिहार को ग्रसित रखना चाहते थे, ताकि अंधों में काना राजा जो कहावत है वो चरितार्थ हो पाए और इनके दोनों सुपुत्र जो राजनैतिक रूप से काने हैं वो बिहार में राज कर सके। परंतु राजनैतिक नौचेतना का प्रारंभ बिहार में देश के यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में हो चुका है। गौतम बुद्ध की भूमि, महावीर की भूमि, जगत जननी मां सीता की भूमि को किसी भी प्रकार से अगर ये लोग कलंकित करने का कार्य करेंगे तो भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व इसके खिलाफ हमेशा खड़ा रहेगा।
अच्छा, एक सवाल और रह गया कि जिस तरह से लगातार सनातन पे सवाल उठ रहा है, लोकसभा चुनाव नज़दीक आ रहा है, नहीं लग रहा है कि सीट फार्मूला को लेकर के ये लोग जो है सनातन को टारगेट कर रहे हैं बार बार?
देखिए, सनातन संस्कृति पर इन लोगों ने विभिन्न विभिन्न कालखंडों से लगातार आक्रमण हुए। मैं आपको बताना चाहूंगा कि अखंड भारतवर्ष पर जो लगातार हमले हुए, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी, मुगल, अफगान, ये लगातार हमले हुए ताकि सनातन एकता को खंडित किया जाए और देश को खंडित किया जाए। और इस प्रकार के लोग टुकड़े टुकड़े गैंग की गोद में बैठने वाले ये लोग हैं और ये सनातन संस्कृति को जानबूझकर नीचा दिखाना चाहते हैं, उसके गौरव को समाप्त करना चाहते हैं, ताकि संपूर्ण सनातन संस्कृति जो है वो एकजुट नहीं हो पाए और विखंडित रहे, जिसके कारण ये फूट डालो राज करो की नीति जो अंग्रेजों ने इनको विरासत में सौंपी है राहुल गांधी और सोनिया गांधी जैसे लोगों को, उसी विरासत को आगे बढ़ाते हुए देश को खत्म करना चाहते हैं, देश को विदेशियों के हाथ में ये लोग बेच देना चाहते हैं। परंतु मैं आपको बताऊंगा कि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी के जीवन संस्कारों पर, आचार विचार संस्कार पर इस भारतवर्ष की नींव रखी हुई है और जो भी व्यक्ति इसको आघात करने की कोशिश करेगा, भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में हम सभी भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के नेता मस्तक पर तिलक धारण करते हुए अपने प्राणों की आहुति देकर भी अगर भारत मां की रक्षा करनी होगी तो हम एकजुटता के साथ खड़े रहेंगे।
चलिए, मस्तक पर तिलक धारण करके अगर इन्हें जान की आहुति भी देनी पड़ी तो ये लोग देंगे, लेकिन इसमें आपकी क्या प्रतिक्रिया है कौन जरूर बताएं। आप देख रहे थे जनता जंक्शन, मेरा नाम ऋषि है।